आज हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त उड़ीसा के Sand Artist Sudarshan Patnaik जी से, जिन्हें अपनी इस अनोखी कला के लिए पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। सर नमस्कार, आपका हमारे कार्यक्रम VAARTAAVALI में बहुत बहुत स्वागत है। सुदर्शन जी, देश विदेश में इस अनोखी कला के कारण आपकी एक विशेष पहचान बनी है, विशेष प्रसिद्धि पाई है आपने। मैं जानना चाहती हूँ कि इस बारे में आपने सबसे पहले कब सोचा और आपको यह प्रेरणा कैसे मिली सैंड आर्ट बनाने की?
प्रेरणा तो मेरे लिए ये जगन्नाथ जी के आशीर्वाद है, अम, क्योंकि घर जो है हमारा पुरी में है, पुरी जगन्नाथ धाम में, और पुरी का जो समंदर किनारे है बहुत फेमस है, सबको पता है।
जी। जी।
और अ, मेरा बचपन में काफ़ी ड्राइंग के ऊपर थोड़ा इंटरेस्ट था, तो बचपन इतना स्ट्रगल था कि मेरे लिए तब कैनवास और पेपर और कलर खरीदने के लिए संभव नहीं था।
हम्म।
तो तब मैं समंदर किनारे के पास में बैठ के थोड़ा ड्राइंग स्केच कर रहा था, तो उसमें मेरा इंटरेस्ट आया कि इस रेत में जैसे बच्चे खेलते हैं उसी टाइप का खेलते हुए कुछ घर मंदिर बनाया। तो मैंने देखा कि काफ़ी टूरिस्ट मुझे देख रहे हैं और काफ़ी एनकरेज कर रहे हैं। तो उसमें भी मुझे ये लगा कि मैं दिन भर जिनके घर में काम करता हूँ तो वहाँ कोई अच्छा नहीं बोलता है, यहाँ पर थोड़ा बालू में कुछ बनाया था, इतने लोग मुझे प्रशंसा किए,
वहाँ काम की तारीफ नहीं होती और यहाँ प्रशंसा भी मिल रही है।
यहाँ काफ़ी ये हुआ। तो वो मेरे मन में एक बहुत बड़ा इंटरेस्ट आ गया और मेरे लिए एक आशीर्वाद बन गया जितने टूरिस्ट मुझे एनकरेज किए, क्योंकि मेरा बचपन के टाइम में मैं मेरे पड़ोसी के घर में काम कर रहा था, पढ़ाई ज़्यादा नहीं हो पाया, तो उसी टाइम ही मेरा ये शुरू हुआ रेत में बनाना, और एक इत-, इतना नशा लग गया तब से ही, तो रेत मिलते ही कोशिश किया कुछ ना कुछ बनाने के लिए।
कई बार तो सर आपकी जो, अ, कलाकृति हम सुबह-सुबह देखते हैं उसी से हमें पता चलता है कि आज ये विशेष दिन है।
और बहुत सारे ऐसे डे है जैसे, जैसे वर्ल्ड वाटर डे है, बहुत सारे हम लोग तो जहाँ, आ, एक गिलास पानी मिलता है, बहुत सारे ऐसे जगह है लोगों को एक गिलास पानी के लिए तरसना पड़ता है। तो ये लोगों में जागरूकता लाना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे नदियाँ हैं जहाँ पर पोल्यूशन होता है, तो उसमें लोगों में जागरूकता लाना चाहिए कि वो कैसे पोल्यूशन ना करे और ज़्यादा, तो इसलिए, और बीच एक पब्लिक प्लेस है, तो इसलिए मैं ज़्यादा सोचता हूँ कि समुद्र किनारे एक आर्ट करने से जितने भी वहाँ पर देश विदेश से पर्यटक से लेकर जो लोकल्स आते हैं वो वहाँ पर ये कर सकते हैं। जैसे अ, अभी टेररिज्म अटैक हुआ था बेल्जियम में, तो इसको मैंने, अ, बहुत निंदा किया था, थ्रू आर्ट के थ्रू मैंने ये किया था कि लोग वहाँ पर जो टूरिस्ट थे वो आके वहाँ पर उनका ट्रिब्यूट दिए। जो मेरा वर्ल्ड चैम्पियनशिप का स्कल्पचर था वो क्लाइमेट चेंज के ऊपर ही था। ऐसे भी बहुत सारे मेरे फैंस हैं जो वो न्यूज़पेपर का फोटोग्राफ्स को या वो पिक्चर्स को सेव करके रखते हैं और उसको सोसाइटी में शेयर भी करते हैं लोगों के पास।
तो सर, जैसे आप बता रहे थे कि रेत से बनाना बहुत मुश्किल होता है, तो आपको बहुत चुनौतियों का भी सामना करना पड़ता होगा बालू से आकृतियाँ बनाने में।
अब ऑफ कोर्स रेत में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज होती है क्योंकि रेत एक ऐसा चीज़ है जो हवा से उड़ जाती है और ज़्यादा टाइम रुकता नहीं है।
ठहरती भी नहीं है मुट्ठी में लो तो।
तो कितना रेत में कितना पानी मिलाना है, कैसे उसको कार्विंग करना है, ये एक बहुत डिफ़िकल्ट होता है।
सुदर्शन जी, आपकी जो कला है इसमें सौंदर्य के साथ साथ आपको बहुत परिश्रम भी लगता होगा, क्योंकि आप कई बार बहुत विशाल विशाल आकृतियाँ भी बनाते हैं, तो वो सब आप कैसे करते हैं?
बड़ा स्कल्पचर बनाना बहुत बड़ा चैलेंज होता है क्योंकि हवा इतना ज़ोर से चलता है और रेत धूप से सूख भी जाता है, तो ये सबको लेके बट फिर भी हमने बहुत सारे अराउंड एट वर्ल्ड रिकॉर्ड्स है हमारा जो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में है। और लास्ट दिसंबर में हम लोगों ने वर्ल्ड की टॉलेस्ट सैंड सांता क्लॉज किया था जो वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट हुआ था। बड़ा स्कल्पचर भी बहुत चैलेंज में देखना पड़ता है क्योंकि आ, बारिश ना आ जाए, धूप कितना है, तो इसलिए दिसंबर जनवरी के टाइम में थोड़ा अच्छा वेदर होता है वहाँ पर, तो उसी टाइम हम लोग करते हैं इसके ऊपर।
आपको हम कह सकते हैं रेत पर निशान छोड़ने वाले कलाकार हैं। तो आप जब ये रेत में बनाते हैं, आकृतियाँ उभरती हैं, तो ये कितने दिन रहती हैं? कई बार तो होता होगा कि समुद्र उनको बहा ले जाता होगा, तो इस तरह की भी चुनौतियाँ आपको सामना करना पड़ा।
नहीं, ये एक ये एक ऐसा कला है उसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं है कब कुछ हो सकता है। जैसे हमारा लाइफ है, लाइफ में एक सेकेंड में क्या हो सकता है किसको पता नहीं है, तो इसलिए लाइफ जीवन में कभी आ, कोई ठिकाना नहीं होता है। तो एक कलाकृति एक ऐसा है जो बर्फ़ में बनता है, जैसे स्नो में और रेत में, ये दोनों ऐसा चीज़ है जब ग्लोबली इंटरनेशनली इसके ऊपर बहुत सारे चैम्पियनशिप फेस्टिवल्स होता है तो लोग भाग के आते हैं देखने के लिए। जापान में एक स्नो फेस्टिवल होता है, तो मैंने वहाँ पर अराउंड फोर टाइम्स विन किया है गोल्ड मेडल और काफ़ी बार पार्टिसिपेट किया है स्नो फेस्टिवल में।
अच्छा, स्नो फेस्टिवल में आपने स्नो से भी बनाया वहाँ?
स्नो पे भी हमने किया है, माइनस थर्टी पे भी मैंने स्नो स्कल्पचर्स किया है।
ओह, कितनी देर तक वो कलाकृति मैक्सिमम कितने दिन तक रहती है बालू से बनी हुई?
वो तो डिपेंड करता है वेदर और भगवान के ऊपर। जैसे पूरी बीच में जैसे सैंड का सांता क्लॉज था, अराउंड टेन टू फिफ्टीन डेज वहाँ पर था, तो वो डिपेंड करता है वेदर के ऊपर और कैसे अरेंजमेंट है। जैसे हम लोग रिवर बेल्ट पे करते हैं तो उसमें ज़्यादा टाइम रुक सकता है।
और सर, आप कुछ टूल्स वगैरह भी इस्तेमाल करते हैं उसके लिए?
पहले जब मैं बना रहा था तो तब मैंने जैसे कि बताया कि मेरा जो चाइल्ड लाइफ था बहुत स्ट्रगल लाइफ था, तो इसलिए उस टाइम तो मेरे पास कलर ब्रशेस तो कुछ नहीं था और सिर्फ भगवान का दिया हुआ हाथ था और उसी हाथ में नाखून से मैं बनाता था। और जो ये बेसिकली इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स भी होता है उसमें भी टूल्स यूज़ करते हैं क्योंकि उसमें ट्वेंटी थर्टी फीट हाइट का स्कल्पचर्स होता है, तो वो एक फॉर्म से उसको कार्विंग करना पड़ता है, तो उसमें यूज़ करते हैं। बट स्टिल हम हमारा फिंगर नेल से वो डिटेल्स आकृति को फिनिशिंग टच हम फिंगर नेल से देते हैं।
सर, सैंड आर्ट का भारत में आप क्या भविष्य देखते हैं?
भारत में बहुत सारे भविष्य है क्योंकि हर कोई कला में भविष्य है।
जी।
आ, जब आ, मैंने इसका शुरुआत किया था, जब मैं रेत में बना रहा था, तब मेरा सोच में नहीं था कि ये इतना कुछ हो सकता है। मेरे सोच में ये था कि एज एन आर्टिस्ट मुझे कुछ नया चीज़ क्रिएट करना है। और अभी हमारा देश में बहुत सारे यंगस्टर्स सैंड स्कल्पचर क्रिएट कर रहे हैं, सिर्फ समंदर किनारे नहीं, हर कोई जगह में, इलाहाबाद से लेकर ब्रह्मपुत्र तक कोई जगह ऐसा नहीं जहाँ पर सैंड आर्टिस्ट नहीं है।
तो अभी सर आप कितने लोगों को सिखा रहे हैं और जो लोग आपसे सीखते हैं वो किस पृष्ठभूमि से हैं?
बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, मोर देन फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं। हर टाइम तो स्टूडेंट्स चेंज होते रहते हैं क्योंकि हमारा जो स्कूल है वो समंदर किनारे ही है और पूरी पुरी में ही है और वो समंदर किनारे है, कोई शेड नहीं है, ओपन एयर इंस्टीट्यूट है वो।
पुरी में ही है। जी।
शाम को स्टूडेंट्स आ जाते हैं तीन बजे, चार बजे और छः बजे तक वो लोग प्रैक्टिस करते हैं, टूरिस्ट वहाँ देखते हैं। अभी एक सैंड आर्ट फॉर्म में एक नया फॉर्म क्रिएट हुआ है, तो उसमें वो फॉर्म ऐसा है कि सैंड आर्ट एनिमेशन फॉर्म है, तो उसमें वो ग्लास फॉर्म के अंदर फाइव टेन मिनट्स में एक एक स्टोरी बन जाता है, तो वो भी लोगों में काफ़ी इंटरेस्ट आ जाता है कि एक स्टोरी बन गया, जैसे वो स्टेज परफॉर्मेंस होता है, तो उसमें वो जो फ्यूचर जो आर्टिस्ट हैं, जो उनका फ्यूचर वही ज़्यादा भी इफेक्टेड हो सकता है। तो जैसे राजस्थान में देखे होंगे सैंड का पेंटिंग बनाते हैं, ब्यूटीफुल पेंटिंग्स बनाते हैं बहुत, और बेसिकली वुमेन्स उसको ज़्यादा वो पेंटिंग को करते हैं, तो वो भी एक सैंड का आर्ट फॉर्म है।
बहुत बारीक होता है काम। हाँ। सुदर्शन जी, आपका स्टूडियो में आने के लिए और हमसे बातचीत करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।